इन्वेस्टर मीट के बहाने प्रदेश सरकार करोणों रुपे का फिजूल खर्च कर रही है ये बात कॉंग्रेस प्रदेश प्रवक्ता इंदू पट्याल ने कुल्लू में आयोजित पत्रकारवारता के दोरान कही उन्होंने कहा कि एक तरफ प्रदेश प्रदेश प्रवक्ता इंदू पट्याल ने जैराम सरकार पर इन्वेस्टर मीट के बहाने प्रदेश की धर्ती को बेचने का मसौदा तयार करने का आरोप लगाया उन्होंने कहा कि यह बहुत बड़ा शड़ियंत्र है और तो और सरकार को कोई विशेश पैकेज लाना चाहिए था लेकिन यहां तो प्रदेश के बहारों को उद्योग पतियों को बेचने का मसौदा तयार किया गया है इंवेस्टर मीट के बहाने प्रदेश सरकार करोडों रुपे का फिजूल खर्च कर रही है इंदू पटियाल ने कहा कि एक तरफ प्रदेश सरकार पहले ही पजास हजार करोडों रुपे से अधिक के कर्ज में डूबी है और इन्वेस्टर मीट कर प्रदेश को और कर्ज में डुबाने का काम प्रदेश सरकार कर रही है उन्हें कहा कि प्रदेश सरकार बिरोजगार यवाओं के प्रती समवेधन शील नहीं है और बहारी लोगों को रोजगार देकर प्रदेश के लाखों पे रोजगारी वाओं के साथ प्रदेश सरकार धोखा कर रही है निश्चित रूप से बहुत बड़े स्तर पर छोटे जो प्रेटन बेवसाई हैं उनको इसमें नुकसान होगा जब बड़े उद्योग पती क्रोडों का निवेश हिमाजल प्रदेश में करेंगे तो छोटे कारोवारी तो निश्चित रूप से प्रभावित होंगे तो इसमें मुख्य मंत्री जैराम ठाकुर जी को चाहिए था इन्वेस्टर मीट से पहले उनको जो है प्रेटन को लेकर के जो एक बड़ा पैकेज हिमाजल प्रदेश के लिए मांग करनी चाहिए थी ऐसा कुछ नहीं हुआ मुझे तो ये लग रहा है कि ये पूरी जो इन्वेस्टर मीट हो रही है ये भाजबा सरकार जो है एक शडियंतर रच रही है और जनता को लोगों को और सभी दलों को जो है गुम्रा कर रही है इवन जो विपक्ष के विधाइक है उनको इस इन्वे किमती यहां की द्रोर संपती है उसको बेचने की त्यारी चल रही है इससे पहले भी मैंने आप से कहा था कि बड़े बड़े होटल जो है इनकी सूची में शामिल है अब ये किस प्रकार से करते हैं मुझे तो लगता है कि पूरी तरह से ये जो है जनता को और सभी दलों को गुम्रा कर रहे हैं और ये एक फिजूल खर्ची है जबकि माजल परदेश पहले ही कर्ज में डूबा हुआ है और इस प्रकार की फिजूल खर्ची मुख्या मंत्री जैराम ठाकुर जी कर रहे हैं मुझे इस सिटी चैनल के लिए कुलो से दिली ठाकुर की रिपोर्ट